Dear students, now we are going to do the exercise of computing simple index variable in SPSS. आईए देखते हैं कि हम इसको practically SPSS में किस तरह करते हैं. Students, ये मैंने एक SPSS फाइल खोली है, जिसमें हमने इस study में General Anxiety Disorder का scale इस्तमाल किया हुआ है, और scale की भी 7 items है. तो अब हमने इसका composite score एड़ करना है, तो वो कैसे होगा, हम transform में जाएंगे, transform में से compute variable की option उसके क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है, कि वो जो आपके variables जो items हैं, वो आप select करेंगे, one by one, और उनके दिरम्यान आप plus का sign एड़ करेंगे, अब इसको आप, हम यहां पर इसका name लिख देते हैं, CSGAD, composite score of get, इसको OK करेंगे, तो आपके पास यह score execute होके आजाएगा, हम देखते हैं, तो यह आपके पास एक composite score add होके आगया, अब हम चाहते हैं कि हम इसी score को standardized करेंगे तो आप दोबारा जाएंगे transform में वहां पर compute variable को click करेंगे और यहां पर आप इसी जो आपने variable को add किया हुआ है उसको standardized करने के लिए आप parentheses लगा देंगे score में, और इसको डिवाइड कर देंगे आप seven के साथ, तो कि साथ items है, अगर यहां पर पांच items होती तो हम इसको पांच के साथ डिवाइड करते हैं उसकी average निकालने के लिए, okay करेंगे, तो आपके पास output view में यह, वो command आगे के यह, आपका जो है, जो आपने command perform की है, वो execute हो गया है, और इसकी अगर आप जाकर देखेंगे, तो आपके पास यह value आ गई है standardized, यह आपकी simple value है, उसी scale की और यह standardized value है, यह average value of each respondent, तो दोनों तरीकों से इसको इसको इस्तमाल किया जा सकता है, यह आपके scale की methodology और researcher की nature of study के उपर है कि वो इसको कैसे use करेगा, तो इस module में हमने इसकी practical exercise करके देख लिया कि simple indexing कैसे की जाती है और standardized indexing कैसे की जाती है, कर्ज couple ऑनमत्स के जाria की जाती है, झाल झाल